Hello students, welcome to my channel. आज हम structure and working of human ear, मानव कर्ण की संरचना एवं कार्य, यानी हमारा काम, कान जो है किस तरह से सुनने की प्रक्रिया को पूरा करता है, कान के कौन-कौन से भाग हैं, इसके बारे में आज आप डिटेल जानिए। तो ये है हमारा कान। अब इसमें आप ये जानते हैं कि ये जो बाहर का पोर्शन होता है यह क्या कहा जाता है, कर्ण पल्लव या पिन्ना कहा जाता है। अब इसके बाद इस कान से ये जो चौड़ा पोर्शन है इसके अतिरिक्त आप देखते हैं कि ये इसमें एक नलिका होती है, यह नलिका श्रवण नलिका कही जाती है। यह श्रवण नलिका जहां पर समाप्त होती है यहीं पर होता है कर्णपट, ईयर ड्रम, जिसे कि हम कान का पर्दा कहते हैं। और इसके बाद जो है यहां पर ये तो हो गया आपका, ये कान का पर्दा हो गया। कान के पर्दे के जस्ट पीछे यहां पर हैमर, हैमर मतलब एक ये तीन छोटी-छोटी हड्डियां होती हैं, इसमें हैमर, एनविल और स्टीयरअप। ये जो है हैमर, इसी के ये लगा हुआ ये एनविल और ये जो है स्टीयरअप होता है। और यह स्टीयरअप आप देख रहे होंगे कि यहां पर एक छोटा सा ओवल बना रहा है, जिसे कि अंडाकार ये जो छिद्र है इसके जस्ट बगल में यह, और ये जो पोर्शन है ये कहा जाता है कोकलिया कर्णावर्त। इसमें एक फ्लूइड होता है और यह स्पाइरल आकार का होता है। और इसके जस्ट पीछे यह श्रवण तंत्रिका जो ऑडिटरी सिस्टम हमारे मस्तिष्क को जाती है ये है। और हमारे कर्णपट ईयर ड्रम के ऊपर और नीचे से होते हुए यह एक यूस्टेकी नली, यह जो है जो कि एक पतली नली होती है, और यह नलिका जो है कान के मध्य भाग को ग्रसनी के ऊपर भाग से जोड़ती है तथा कर्णपटल के दोनों ओर हवा के दबाव को संतुलित करती है। तो यह हमारे गले की तरफ चली जाती है। इसीलिए हम ये कहते हैं ना कि हमारा नाक, कान और आंख, गला, ये सब जो है एक जगह मिलते हैं कहीं ना कहीं से। तो ये हमारा कान जो है ये यूस्टेकी नलिका के द्वारा जो है ग्रसनी से जुड़ता है। अब आपने ये फिगर तो देख लिया। अब इसमें आप देख रहे होंगे कि यहां पर कहा गया है कि ये बाहरी कर्ण है और ये मध्य कर्ण है, यह आंतरिक कर्ण है, आउटर ईयर, मिडिल ईयर और इनर ईयर। तो बाहरी कर्ण में क्या-क्या होते हैं, तो इसको देखें। मानव कर्ण की संरचना।
मानव कर्ण एक अति संवेदी अंग, जिसको कि हम कहते हैं ना संवेदनशील भी और ये नाजुक भी होता है, जिसकी सहायता से हम सुन पाते हैं, जिसकी सहायता से हम सुन पाते हैं। यह सुनने योग्य आवृत्तियों, यह जो है सुनने योग्य ये आवृत्तियों द्वारा वायु में होने वाले दाब परिवर्तन, होने वाले दाब परिवर्तन को विद्युत संकेतों में बदलता है, जो श्रवण तंत्रिका से होते हुए मस्तिष्क तक पहुँचते हैं। तो मानव कर्ण को तीन भागों में बांटा गया है। पहला भाग बाह्य कर्ण यानी आउटर ईयर। इस फिगर में आप देखिए, यह जो है आउटर ईयर है, इसमें ये पिन्ना ईयर कैनाल, ये जो पर्पल कलर में आप देख रहे हैं, यह ईयर कैनाल मतलब कि श्रवण नलिका, इसी के माध्यम से ध्वनि, इसी के माध्यम से ध्वनि ईयर ड्रम पर जाकर के टकराती है। तो कान का सबसे बाहरी भाग कर्ण पल्लव कहलाता है। कर्ण पल्लव, श्रवण नलिका तथा कर्णपट का बाहरी हिस्सा, जो मेम्ब्रेन होती है, कान का जो पर्दा होता है, उसका जो बाहर की तरफ का हिस्सा है, यह हिस्सा बाह्य कर्ण के अंतर्गत आता है। जो हमारी ईयर कैनाल होती है, इस श्रवण नलिका की लंबाई लगभग 2.5 सेंटीमीटर, इसकी लंबाई जो है 2.5 सेंटीमीटर और इसका व्यास 0.7 सेंटीमीटर होता है। यानी ये जो पर्पल कलर इसमें आप देख रहे हैं, इस पर्पल कलर में ये यहाँ से लेकर के और ईयर मेम्ब्रेन जो हमारी है, जो ईयर मेम्ब्रेन है, ईयर ड्रम है, वह उस ड्रम तक की जो लंबाई है यह 2.5 सेंटीमीटर होती है और इसकी जो चौड़ाई है यह 0.7 सेंटीमीटर होती है। तो ये है कान का बाहरी हिस्सा। मध्य कर्ण, कर्णपट का आंतरिक हिस्सा यानी ईयर मेम्ब्रेन का बाहर वाला पोर्शन, ईयर मेम्ब्रेन का ये बाहर वाला पोर्शन जो कि हमारे कान में अंदर की तरफ है। तो कर्णपट का आंतरिक हिस्सा और तीन हड्डियाँ मुग्धगरक, निहाई और वलयक यानी एनविल, हैमर, हैमर, एनविल और स्टीयरअप तथा ये जो है आ, हमारे कान के मध्य हिस्से में आते हैं, यानी इसको हम मध्य कर्ण कहते हैं। अब इसमें आप देख रहे होंगे कि ये जो है हैमर, ये एक हथौड़ी के आकार का होता है, इसलिए इसका, इस हड्डी का नाम जो है वह हैमर है। और एनविल जो होती है हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, हमारे शरीर की सबसे यानी ह्यूमन ईयर की सबसे छोटी हड्डी होती है एनविल, यह जीके का भी एक हिस्सा होता है। तो ये तीनों हड्डियाँ जो है मध्यकर्ण के अंतर्गत आती हैं।
आंतरिक कर्ण। आंतरिक कर्ण, कर्णावत और श्रवण तंत्रिका द्वारा मस्तिष्क को जाने वाली तंत्रिकाएँ आंतरिक कर्ण के हिस्से होते हैं। यानी इसमें ये जो तीनों हड्डियाँ थीं, तीनों हड्डियों में जो स्टीयरअप होता है, स्टीयरअप का जो बाहरी हिस्सा होता है, यह यहाँ पर ये जो पोर्शन, ये ग्रेइश पोर्शन देख रहे हैं, इस ग्रेइश पोर्शन को कोकलिया कहा जाता है। इसे जो है कर्णावर्त कहा जाता है और इसमें लिक्विड भरा होता है। इसमें जो है ये लिक्विड भरा होता है। अब ये हमारा कर्ण जो है किस तरह से कार्य करता है, तो अब पूरे कान को अगर हम देखें तो देखिए कुछ इस तरह से हमें दिखाई देता है। अब इसमें होता क्या है, आपको ये पता है कि ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। तो जब ये अनुदैर्ध्य तरंग होती हैं तो संपीड़न और विरलन से, यानी के माध्यम से यह आगे की तरफ़ बढ़ती हैं। तो संपीड़न विरलन संपीड़न विरलन, इस तरह से यह, ये आउटर ईयर है, यह आउटर ईयर उस ध्वनि को एकत्रित करके और ईयर कैनाल की तरफ़ भेजता है। अब यह ध्वनि इस ईयर कैनाल में जब पहुँचती है, यह जो है यहाँ से होते हुए जब यहाँ पर ये पहुँचती है तो ये ईयर ड्रम है, ये जो है ईयर ड्रम है। तो इस जब संपीड़न यहाँ पर पहुँचता है तो इस ईयर ड्रम को क्या करता है, अंदर की तरफ़ पुश करता है। जब अंदर की तरफ़ पुश करता है तो इसी के जस्ट पीछे यहाँ पर जो हैमर है, यह हैमर से टकराता है। और जब विरलन होता है, जब यहाँ पर विरलन पहुँचता है तो यह पीछे की तरफ़ आता है। माने जब संपीड़न होता है तो ये अंदर की तरफ़ ये आगे गया और जब विरलन होता है तो ये पीछे हुआ। तो इस तरह से यह ईयर ड्रम, यानी जो कि टिम्पेनम है, ईयर ड्रम है, कान का पर्दा जिसे कहते हैं, यह बार बार कंपन करने लगता है। जब यह कंपन करने लगता है तो इसके जस्ट पीछे जो हैमर है उससे बार बार टकराता है। जब हैमर से टकराता है तो हैमर जुड़ा होता है एनविल से। अब हैमर से ध्वनि को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है एनविल में और एनविल इसको ट्रांसफ़र करता है स्टीयरअप को। यहाँ पर जो स्टीयरअप में एक ये ओवल होता है, छोटा सा अंडाकार छिद्र होता है, इसके बगल में यह जो कोकलिया से टच होता है, तो कोकलिया से जो ये टच होता है तो इसका भाग जो है बहुत ही नुकीला होता है, मतलब इसकी तुलना में कम होता है। तो कम होने के नाते यह क्या करता है, इस पर प्रेशर अधिक डालता है, यानी दाब जो है बढ़ा देता है। जब दाब बढ़ा देता है तो अब यह कोकलिया के पास पहुँचा। जब कोकलिया के पास पहुँचता है तो कोकलिया का काम होता है कि इन दाब परिवर्तनों को, मतलब ध्वनि के ध्वनि जो यहाँ से संपीड़न विरलन के माध्यम से आ रही थी, यह संपीड़न विरलन के माध्यम से ध्वनि सिग्नलों को मतलब कि जो संपीड़न विरलन आया, उसमें दाब परिवर्तन हुआ। उस दाब परिवर्तन को यह इलेक्ट्रिक सिग्नल में, विद्युत तरंगों में बदल देता है। और विद्युत तरंगों में बदलने के पश्चात इसकी तीव्रता और बढ़ जाती है। यानी जो मेम्ब्रेन कंपन करता है, इसकी तीव्रता को यह हैमर, एनविल और स्टीयरअप मिलकर के कई गुना बढ़ा देते हैं। और जब कई गुना बढ़ा देते हैं तो ये पहुँचा कहाँ पर? कोकलिया पर, कर्णावर्त पर पहुँचा। जब कर्णावर्त पर ये पहुँचा तो यहाँ कर्णावर्त उन दाब परिवर्तन वाले सभी सिग्नलों को वैद्युत सिग्नल में बदल देता है। और जब वैद्युत सिग्नल में बदल देता है तो ये भेज देता है ऑडिटरी सिस्टम के द्वारा, ऑडिटरी सिस्टम के द्वारा यह मस्तिष्क को भेज देता है। अब मस्तिष्क को जब भेज देता है तो मस्तिष्क इसे जो है ध्वनि तरंग के रूप में क्या करता है, एनालिसिस करता है और यह संकेत देता है कि आप उसका क्या रिस्पांस देंगे। तो इस तरह से ये है। और ये पीछे की तरफ़ आप जो देख रहे हैं, ये यूस्टेका जो ट्यूब है, यह जो है चला जाता है कहाँ पर, ग्रसनी के पास चला जाता है। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि इसमें जो हिस्सा हुआ, ये जो पर्पल कलर आप देख रहे हैं, यह पर्पल कलर बाह्य कर्ण हुआ। ये ग्रीन कलर में जो देख रहे हैं तीनों हड्डियाँ, यानी जो ग्रीन कलर का जो पोर्शन है, यह मध्य कर्ण है। और इसके अतिरिक्त ये जो ग्रेइश पोर्शन या सिल्वर कलर का ये जो दिख रहा है ट्यूब के आकार का, यह आंतरिक कर्ण होता है। तो इस तरह से हमारा कान जो है कार्य करता है। अब इसे अगर लिखने की आवश्यकता हो तो हम इस तरह से लिखेंगे कि कर्ण पल्लव बाहर की ध्वनि को एकत्रित करके श्रवण नलिका में भेजता है, जो संपीड़न और विरलन के रूप में गति करती हैं। जब संपीड़न कर्णपट तक पहुँचते हैं तो झिल्ली के बाहर की ओर लगने वाला दाब बढ़ जाता है और यह कर्णपट अंदर को गति करने लगता है, माने अंदर की ओर दबाता है, तथा जब विरलन पहुँचता है तो यह बाहर की ओर गति करता है। इस प्रकार कर्णपट कंपन करने लगता है। कर्णपट मुखदरक पर टकराता है, यानी हैमर पर टकराता है, जो निहाई और वलयक से जुड़े होते हैं। इन कंपनों को ये कई गुना बढ़ा देते हैं और आंतरिक कर्ण में स्थित जो कर्णावर्त है, इन दाब परिवर्तनों को विद्युत संकेतों अर्थात इलेक्ट्रिक पल्सेस में बदल देता है। इन विद्युत संकेतों को श्रवण तंत्रिका द्वारा मस्तिष्क तक पहुँचा दिया जाता है और मस्तिष्क इनको ध्वनि के रूप में व्याख्या करता है।
कान को स्वस्थ रखने हेतु कुछ सावधानियाँ। हमारा कान अत्यंत ही संवेदनशील और नाजुक अंग है, इसलिए इसे स्वस्थ रखना बहुत ही आवश्यक है। इसके लिए कुछ महत्वपूर्ण सावधानियाँ ज़रूर रखनी चाहिए, जैसे कोई नुकीली चीज़ कान में नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि यह हमारे कान के कर्णपट यानी जो कान का पर्दा है उसको नुकसान पहुंचाता है। और अगर उसमें होल हो गया, छेद हो गया, यानी यह खराब होने पर व्यक्ति बहरा हो सकता है। किसी के कान के पास बहुत तेज़ी से नहीं चिल्लाना चाहिए, इसलिए कि बहुत अधिक ध्वनि मेम्ब्रेन को, ईयर मेम्ब्रेन को नुकसान पहुंचाती है। किसी के कान पर तेज़ी से मारना नहीं चाहिए, क्योंकि उस दाब के हार्ड प्रेशर की वजह से कान का पर्दा फट सकता है। कान से संबंधित किसी प्रकार की अगर समस्या होती है तो आप घरेलू उपचार न करें, बल्कि अपने संबंधित डॉक्टर से संपर्क करें।